नमस्कार दोस्तों, हमारी चैनल पर आपका हारदिक स्वाकत है दोस्तों आज की इस वडियो में मैं आपको एक ऐसे चमतकारी नुस्खे को बना कर दिखाऊंगा दोस्तों जो आपके सरीर के खून को पतला करने का काम करेगा और खून को गाड़ा होने की समस्या को दूर करेगा खून को साफ भी करेगा जिससे की आपके चहरे पर नया गलो आ जाएगा आपकी उमर बढ़ने की प्रकरिया रुख जाएगी दोस्तों नसों की ब्लोकेज को खोल देगा यदि आपको मासपेशियों का दर्द है या किसी भी परकार का जोडों का या सरीर का दर्द है दोस्तों उसका भी ये एक कारगर इलाज है डाइबटीज रोक को बिलकुल कंट्रोल करने का काम करेगा इस सुगर की बिमारी के जो कॉम्पलिकेशन है उन्हें सब से भी बचा कर रखेगा खून की गंदगी को साप करेगा कोलोस्टोल की समस्या का इलाज करेगा हार्ट ब्लोकेज, हार्ट अटेक और इन दिल की बिमारियों से बचा कर रखेगा दोस्टो आपके मुटापे को भी कंट्रोल करने का काम करेगा आपके हाई बीपी को हाथो हाथ कंट्रोल करेगा ऐसा चमतकारी नुस्खा है और दोस्खे को आप अपने घर पर ही बनासकते हैं इस नुस्खे को बनाने के लिए जो सबसे पहली मुखे समगरी है वह है दोस्तो दालचिनी और दोस्तो दालचिनी के फाइदे को नहीं जानता दालचिनी को मसालों की रानी कहा जाता है दोस्तो दालचिनी की अंदर वो सभी गुन मुझूद होते हैं जो आपके सरीर को नीरोगी बना सकते हैं दालचिनी में ugen sounding भरपूर मातरा में पाई जाते हैं दाल्चिनी में ऐसे से chemical compound है जो आपके सरीर को बीमारियों से बचाने का काम करते हैं दोस्तों दाल्चिनी में anti environmentally गुर्ण भी मुझूद होते हैं जो आपके सरीर को निरोगी बनाने का काम करते हैं Diabetes और Blood Sugar के लिए तो दालचीनी एक वर्दान की तरह काम करती है. यदि किसी भी व्यक्ति को सुगर की विमारी है तो उसको दालचीनी को अपने अहार में जरूर सामिल करना चाहिए. यदि वह अपने इस Diabetes लेवल को कंट्रोल में रखना चाहता है क्योंकि दालचीनी की अंदर Anti-Diabetic गुन पाए जाते हैं. जिससे कि उनकी जो सुगर की वो है उसको कंट्रोल करने का काम करती है. क्योंकि दालचीनी में मुझूद polyphenol, serum, glucose और insulin को कम करके diabetes के खत्रे को कम करने का काम करता है. इस बीमारी से होने वाले complexion से भी आपको बचा करकता है. दोस्तो दालचीनी diabetes के साथ ही हानिकारक cholesterol को भी कम करके हर्दे को सवस्था बनाने का काम करती है. दोस्तो यदि आप एक चोथाई चमच दालचीनी का परियोग, एक चोथाई चमच छोटी चमच का परियोग दालचीनी का करेंगे, तो इससे आपका जो bad cholesterol है वो दूर हो जाएगा, heart blockage और heart attack की समस्याद दूर हो जाएगा, आपकी दिल की बिमारों का इलाज हो जाएगा. सभी तरह के दर्द से आपको छुटकारा दिलासकती है दालचीनी, पेट और पाचन के लिए बहुत कारगर दबा है, ये आपके पाचन को मजबूत करने का काम करती है क्योंकि इसके अंदर anti-microbial गुन होते हैं, जो पाचन तंतर वे पेट में संकर्मन का कान बनने वाले ब पचाकर रखती है, दोस्तो दिमाग को तेज करने का काम भी करती है, ये दालचीनी, तो देखा दोस्तो कैसे दालचीनी आपके सरीर के लिए कारगर दवा की तरह काम करती है, आपकी इम्मुन पावर को बढ़ाती है, मुटापे को कंडॉल करती है, क्योंकि इसके सेवन से आपका मेटबलिजम पूष्ट होता है, क्योंकि दालचीनी में पॉलिफिनोल मुवजूद होता है, जो एक परकार का एंटॉक्जिंट है, जो आपके मुटापे को कंडॉल करने में आपकी मदद करता है, भंगल इन्फेक्शन से बचाती है, आपकी तवच्चा को हमेशा जवाँ बना करती है, दोस्तों ये तो पता चल गया आपने कि दालचीनी का आपने प्रियोग करना है, और दालचीनी से आपके सरीर को ये ये फाइदे होती है, अब मेन जो मुखे बात आती है, वो ये आती है कि आपने दालचीनी का प्रियोग करना कैसे है, सबसे मेन का एक गिलास हलके गुंगने पानी में इसको मिलाकर उसको कट-कट करके पीछ आएं आप इस तरीके से भी दालचिनी का प्रयोग कर सकते हैं दूसरा आप दालचिनी को एक चोथाई छोटे चमच दालचिनी को आप सहथ के साथ मिक्स करके भी दालचिनी का सेवन कर सकते हैं य क्योंकि वो दालचीनी के फाइदों को और बढ़ाने का काम करेगा। एक तो दालचीनी अपने आप में ही स्ट्रोंग है उस्दी है। और यदि आप इसका सेवन सहथ के साथ मिलाकर करेंगे तो यह सूपर स्ट्रोंग हो जाएगी। यानि वो कहते हैं सोने पर सुहागे वाल सुरू करतीजे और अपने सरीर को बिलकुल निरोगी बनातीजे तो दोस्तों यह थी हमारी वडियो। यदि आपको हमारी वडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और सेयर जरूर कीजे इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजे और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बैल का इकोन है उसको भी दबा दीजी ताकि आपको हमारी सभी आने वाले वडियो की नोटिफिकेशन आते रहे धन्यवाद दोस्तों